अगर आप भी भोजपुरिया दर्शक हैं और भोजपुरी फिल्म देखने में दिलचस्पी रखते हैं तो आपने एक बात गौर की होगी कि अक्सर भोजपुरी फिल्मों का नाम बॉलीवुड फिल्मों का कॉपी होता है या तो बॉलीवुड के फिल्मों के नाम से मिलता जुलता रहता है। हम बात करें फिल्म बॉर्डर की तो इस फिल्म का नाम भी बॉलीवुड के फिल्म के नाम का कॉपी है और एक फिल्म है जो पवन सिंह का है और इस फिल्म का नाम लावारिस है। इस फिल्म का नाम भी बॉलीवुड से कॉपी किया गया है। ऐसा ही एक फिल्म है संघर्ष जो खेसारी लाल यादव का है और ये नाम भी वहीं से कॉपी किया गया है। भोजपुरी में ऐसी और जाने कितनी फिल्में हैं जिनका नाम बॉलीवुड की फिल्मों से कॉपी किया गया है। बात करें bhojpuri cinema की शुरुआत की तो इसकी शुरुआत भोजपुरी फिल्म गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ैबो से हुई। एक लंबे अरसे तक bhojpuri cinema के नाम में अपनी मिट्टी की खुशबू और इसकी संस्कृति की मिठास देखने को मिलती थी, लेकिन आज के दौर के फिल्मों की बात करें तो एक तरफ जहां बॉलीवुड कहानियों की कमी से जूझ रहा है, वहीं दूसरी ओर bhojpuri cinema बॉलीवुड के फिल्मों का नाम और स्टोरी कॉपी करने में लगा हुआ है। हालांकि अब तो bhojpuri cinema में भी यहाँ के प्रोड्यूसर्स और एक्टर और डायरेक्टर्स ने नए नए स्टोरी और नए नए कॉन्सेप्ट पे काम करना शुरू कर दिया है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि भोजपुरी फिल्मों के नाम हिंदी फिल्मों के नाम पर रखने के पीछे की वजह क्या रही होगी? तो चलिए आज की इस वीडियो में हम यही जानते हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. भोजपुरी फिल्मों का टाइटल बॉलीवुड फिल्मों के टाइटल पर रखने की पुरानी परंपरा रही है और तो और bhojpuri cinema इंडस्ट्री पर कई बार इस बात का आरोप लगाया जाता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री के प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स बॉलीवुड फिल्मों की स्टोरी और कॉन्सेप्ट की कॉपी करते हैं, साथ ही हमारे फिल्म से कई सीन भी चुरा लेते हैं। लेकिन इस संदर्भ में जब भोजपुरी के जुबली स्टार कहे जाने वाले दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ से बातचीत की गई तो निरहुआ ने बताया कि देखिए, हमारी कोशिश तो यही रहती है कि भोजपुरी फिल्मों के जो टाइटल हो वो भोजपुरी भाषा से मिलता जुलता रहे ताकि bhojpuri cinema की गरिमा बनी रहे। लेकिन कभी-कभी कुछ प्रोड्यूसर्स ऐसे भी आते हैं जो भोजपुरी भाषी नहीं होते हैं और उनकी इच्छा होती है कि भोजपुरी फिल्मों का नाम हिंदी फिल्मों से मिलता जुलता रहे। निरहुआ कहते हैं कि वैसे देखा जाए तो सिनेमा हिंदी हो या भोजपुरी, दर्शक तो सबके वही हैं। अगर मैंने निरहुआ रिक्शा वाला किया है तो भोजपुरी में बॉर्डर जैसी फिल्में भी की है और दोनों फिल्मों को दर्शकों का बहुत प्यार मिला है। कहने का मतलब है कि ये मैटर करता है कि आप बना क्या रहे हैं, टाइटल भोजपुरी में हो या हिंदी में, इससे कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता है। और इस विषय पर जब लेखक मनोज पांडे से बातचीत की गई तो उन्होंने कहा कि स्वाभाविक रूप से अगर देखा जाए तो bhojpuri cinema में भोजपुरी ही टाइटल होना चाहिए, तभी उस फिल्म की, उस इंडस्ट्री की मौलिकता बनी रहेगी। जिस तरह से मराठी इंडस्ट्री, साउथ इंडस्ट्री या फिर बाकी इंडस्ट्री की फिल्मों के टाइटल उनके इंडस्ट्री के अनुरूप होता है, वैसे ही भोजपुरी फिल्मों में भी यही होना चाहिए। अगर आपको हिंदी फिल्मों के टाइटल रखने हैं तो आप हिंदी फिल्म ही बनाइए, फिर भोजपुरी फिल्म का क्या मतलब है। मनोज पांडे ने कहा कि मुझे हिंदी भाषा से कोई समस्या नहीं है, लेकिन अगर आप भोजपुरी फिल्म बना रहे हैं तो टाइटल भोजपुरी में ही होना चाहिए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आज भोजपुरी दर्शकों के भोजपुरी सिनेमा से दूर होने का कारण भी कहीं ना कहीं यही है कि उन्हें उनकी संस्कृति से जुड़ी फिल्में देखने को नहीं मिल रही है।
ऐसे में आज भी bhojpuri cinema के निर्माता निर्देशकों को गंगा किनारे मोरा गांव, ससुरा बड़ा पैसा वाला जैसी फिल्में बनानी पड़ेगी। वहीं एक और राइटर एस के चौहान से जब इस बारे में बातचीत की गई तो उन्होंने भी यही कहा कि आजकल भोजपुरी में फिल्में तो बहुत बन रही हैं, लेकिन दिक्कत तो तब होती है जब आप टाइटल के रजिस्ट्रेशन के लिए जाते हैं तो पता चलता है कि एक बैनर के नाम पर पहले से ही सौ, डेढ़ सौ, दो सौ टाइटल पहले से ही रजिस्टर्ड है। जब प्रोड्यूसर को भोजपुरी में टाइटल नहीं मिलता है तब उसी से मिलता जुलता कोई ना कोई टाइटल रख लेते हैं। हालांकि अभी बात अलग है कि bhojpuri cinema में भी अब काफी बदलाव आ गया है। पहले भोजपुरी फिल्में पूरा परिवार साथ में बैठकर देखता था और आज सिर्फ युवा वर्ग ही देख पा रहा है, यानी आज bhojpuri cinema सिर्फ युवा वर्ग तक सीमित हो गया है। अब तो भोजपुरी भाषा की वो स्थिति हो गई है कि इंग्लिश बोलने वाले लड़के भोजपुरी बोलने में भी शर्मा रहे हैं, इसलिए भोजपुरी फिल्में हिंदी और साउथ के स्टाइल में बन रही हैं और नाम भी हिंदी से ही मिलता जुलता रखा जाता है। वहीं निर्देशक दिनकर कपूर ने कहा कि ऐसी बात नहीं है कि फिल्म के टाइटल नहीं मिलते हैं, हिंदी फिल्मों के टाइटल भोजपुरी में लोग इसलिए रख रहे हैं क्योंकि लोगों को लगता है कि इससे दर्शक जुड़ जाते हैं। कुछ टाइटल उनको इतना अच्छा लगता है कि टाइटल से ही फिल्म देखने थिएटर में चले आते हैं। बाकी लोग फिल्मों के टाइटल कहानी के हिसाब से रख लेते हैं। जैसे मेरी एक फिल्म दिनेश लाल यादव निरहुआ के साथ रिश्तों का बंटवारा है, अगर आप कहें कि बंटवारा के नाम से जेपी दत्ता साहब का पहले ही हिंदी फिल्म आ चुका है, तो मैंने बंटवारा नाम क्यों रखा, इसलिए मैंने रिश्तों का बंटवारा रखा है। ऐसा नहीं है कि सभी भोजपुरी फिल्मों के टाइटल हिंदी फिल्मों के ही हैं। मैंने एक फिल्म सिंदूरदान बनाई थी, देखा जाए तो ये भी भोजपुरी टाइटल है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि हिंदी से लिया हुआ टाइटल है या भोजपुरी में टाइटल है। मैटर ये करता है कि आप उस फिल्म से दर्शकों को कितना जोड़ पा रहे हैं, आपकी फिल्म दर्शकों को सिनेमा घरों तक खींच पाती है या नहीं। बाकी हम उम्मीद करते हैं कि आपको भी ये समझ आ गया होगा कि भोजपुरी फिल्मों के टाइटल हिंदी फिल्मों के टाइटल से क्यों मिलते जुलते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।